नमस्कार आज जिस व्रत और तेवहार के बारे में हम बताने जा रहे हैं वह है बहुला चौत या नौर्थ इंडियन कैलेंडर याने उत्तर भारत के कैलेंडर के अनुसार भाद्र पद की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है और अगर हम गुजराती और मराठी कैलेंडर देखेंगे तो उसके अनुसार श्रावन की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है इस व्रत को पुत्रों की रक्षा हेतु माताएं मनाती है इस दिन गाय के दूद का सेवन नहीं किया जाता है और गेहूं तथा चावल भी नहीं खाया जाता है इस दिन ऐसा माना जाता है कि गाय के दूद पर उसके बचडे का ही अधिकार है या तेवहार मुख्यता गाय की पूजा का पर्व है इसे भगवान कृष्ण से भी जोड़ा जाता है बहुला चौत की कथा इस प्रकार है एक बार बहुला नामक एक गाय जंगल में घास चरने गई वहाँ पर उसे एक सिह मिला सिह उसे मार कर खाना चाता था पर बहुला ने उससे आग्रह किया कि उसका एक बहुत ही छोटा सा बच्छडा है जो की भूखा है वहाँ उसे दूद पिलाना चाती है अगर सिह याने शेर आग्या दे वह जाकर बच्डे को दूद पिलाकर वापस लोटाएगी सिह ने सिह को गाय पर दया आगई और उसने उसे जाने दिया बहुला अपने वच्छन के अनुसार अपने बच्छडे को दूद पिलाकर वापस लोटाई यह देखकर सिह बहुत ही खुश हुआ और उसने बहुला को जाने दिया श्रावन और भाद्रपद मास मौनसून का मास होता है इसलिए किसान खेतों के साथ साथ गाय की भी गोधन की भी पूजा करते हैं बहुला चौत के दिन बहुत से स्वादिष्ट पक्वान बनाये जाते हैं और लोग काफी हसी खुशी के साथ या तेवहार मनाते हैं आप सभी को बहुला चौत की बहुत बहुत बधाई आशा है हमारी ये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी धन्यवाद